Hello and welcome to Jai driving school dot com. मेरा नाम Jayshree Somaiya है और मेरा, मेरी ड्राइविंग स्कूल का नाम Jay's A dash one driving school है। आज हम देखेंगे kerb side stop manual car में कैसे किया जाता है टेस्ट में। अच्छा तो टेस्ट में जब आप टेस्ट में जाओगे तब पहले तो जब गाड़ी में बैठोगे तो आपका टेस्टिंग ऑफिसर कहेगा कि आप आज KERB SIDE STOP करोगे और उसमें आपको इंजन बंद करना है, आपकी गाड़ी का कम्प्लीटली बंद करना है सब कुछ। तो आपको इतना कहेगा, फिर आपकी टेस्ट शुरू होगी। और वो लोग टेस्ट के टाइम में कहीं भी कह सकते हैं कि चलो यहाँ कर्ब के पास KERB SIDE STOP करो, तो वो ऐसे कहेंगे pull over near the kerb and stop. तो उसका मतलब यही है कि KERB SIDE STOP। अभी kerb side stop flat road पे भी पूछ सकते हैं या स्लाइटली हिली रोड या ज़्यादा हिली रोड पे पूछ सकते हैं। ये आम, स, मैंने ये यहाँ हिल दिखाया है आपको, तो ये हिली रोड है, ये हिली रोड है। तो आम, आप जब यहाँ हो तो आपको कहा जाए कि pull over near the kerb and stop, तो इमीडिएटली फुटपाथ पे आके खड़े नहीं रहना है। आपको सोचना है यहाँ से कि मैं कहाँ खड़ा रहूँगा या कहाँ खड़ी रहूँगी। मैं यहाँ खड़ा रहूँगा तो मुझे 30 मीटर पहले मुझे इंडिकेट करना है। अब जब आप हील पे खड़े रहते हो तो आपको किसी के ड्राइवे में नहीं खड़ा रहना है, यहाँ पूरा फुटपाथ होना चाहिए, ड्राइवे नहीं होना चाहिए, ये आपको याद रखना है। दूसरा, कोई भी इंटरसेक्शन के नज़दीक मत खड़े रहना, इंटरसेक्शन से दूर थोड़ा रहना है। और यहाँ कोई साइड स्ट्रीट है तो उसके सामने मत खड़े रहना, ये साइड स्ट्रीट के पहले यहाँ खड़े रहना, शुरू होने से पहले या साइड स्ट्रीट ख़त्म हो उसके बाद खड़े रहना, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, अभी आपने 30 मीटर पहले आपने डिसाइड कर लिया कि मुझे वहाँ खड़ा रहना है, तो 30 मीटर पहले आपने इंडिकेट कर दिया। फिर आपको स्लो भी होना है अपनी गाड़ी में और गियर को भी चेंज करते जाना है नीचे नीचे, जैसे स्पीड कम होती जाए ऐसे। आपको रियर विजन में मिरर में देखना है कि मेरे पीछे क्या सिचुएशन है। आपने लेफ़्ट इंडिकेट कर, कर लिया है, अब स्लो होते गए। और भी, मेरे एक वीडियो मैंने रखी है गियर कैसे चेंज करना, वो आपको देखना है। उसके बारे में मैं यहाँ ज़्यादा नहीं समझाऊंगी कैसे गियर स्पीड कम करते हो तो गियर को चेंज करना है। बट आप यहाँ आओगे तो आप लेफ़्ट ब्लाइंड स्पॉट देख लोगे और आपके व्हील्स को सीधा रखना है जब भी आप ब्लाइंड स्पॉट देखते हो। ब्लाइंड स्पॉट देख लिया, फिर रियर विजन वापस मिरर देखो, फिर धीरे धीरे व्हील्स को टर्न करने लगो। अब यहाँ टर्न करने लग गए और आपका इंडिकेटर कई बार यहाँ कई लर्नर्स आते हैं तो उनका इंडिकेटर बंद हो जाता है, तो आपको वापस चालू करना है, याद रखना। जब तक आप यहाँ आके खड़े ना रहो तब तक आपका इंडिकेटर चालू रहना चाहिए। ये लेफ़्ट इंडिकेटर यहाँ बंद हो जाए और आप भूल गए चालू करना और आगे चलते गए, आगे चलते गए और बाद में खड़े रहे, तब आपका इंडिकेटर चालू नहीं है, तो आप वो आपकी एक मिस्टेक है। वो कहेंगे आपने इंडिकेटर चालू ही नहीं किया था, तो आप कहोगे मैंने तो चालू किया था। नहीं, लेकिन बीच में खत बंद हो गया, उसका मतलब आपने इंडिकेटर चालू नहीं किया था। और दो से ज़्यादा इंडिकेटर मिस्टेक हुई तो आप टेस्ट में फेल हो जाओगे, इसलिए आपको इंडिकेटर का बहुत ध्यान रखना है। जैसे आप यहाँ फुटपाथ के नज़दीक आ गए और आपको देखो यहाँ आप देखोगे यहाँ फुटपाथ के पैरेलल आना है, गाड़ी समांतर होनी चाहिए और आपके दो left wheel 400 millimetres from the footpath से होने चाहिए। फुटपाथ से 400 मिलीमीटर में ही आपके दो लेफ़्ट टायर होने चाहिए और गाड़ी एकदम पैरेलल होनी चाहिए, फुटपाथ से समांतर होनी चाहिए। कई लोग बहुत दूर आके खड़े रह जाते हैं ऐसे, तो उसका मतलब आप रोड पे खड़े हो, फुटपाथ के नज़दीक नहीं खड़े हो। आप 800 या 1 मीटर के दूर, 800 मिलीमीटर या 1 मीटर से दूर हो फुटपाथ से, तो आप फेल हो जाओगे। तो ये ध्यान रखना है, तो फेल ना हो उसका बहुत ध्यान रखना है। अच्छा, अभी यहाँ आप आके खड़े रहे, आपका लेफ़्ट इंडिकेटर चालू है। पहले तो आप मैनुअल गाड़ी में हो तो आपको ब्रेक दबानी है और क्लच क्लच दबाना है, बाद में ब्रेक दबा के खड़े रहना है। अब आपको पहले तो हैंड ब्रेक खींचनी है, फिर आपका क्लच अभी भी दबा है और ब्रेक भी दबाई है, आपको क्लच को, अरे सॉरी, गियर को न्यूट्रल में लाके फर्स्ट में डालना है। बाद में आपको लेफ़्ट इंडिकेटर को बंद करना है और फिर बाद में इंजन बंद करना है। फिर वो कहेगा चलो अब शुरू करो वापस, तो आप गाड़ी इंजन चालू करोगे। फिर आप राइट इंडिकेटर चालू कीजिए, आप क्लच और ब्रेक दबा के बैठिए, आप फर्स्ट गियर में हो। फिर हैंड ब्रेक पे हाथ लाइए, आंखें मिरर, ये रियर विजन मिरर और राइट साइड मिरर में देखिए कि पीछे से कोई नहीं आ रहा है ना। फिर क्लच को फ्रिक्शन पॉइंट पे लाइए और फिर फ्रिक्शन पॉइंट पे जब क्लच को लाओगे उसके बाद ब्रेक से पैर उठा के एक्सेलरेटर पेडल पे जाना है। जब आपका क्लच फ्रिक्शन पॉइंट पे होगा तब आप ब्रेक से पैर उठाओगे तो आप पीछे नहीं जाओगे, तो एक्स, फिर एक्स पेडल पे जाइए। घबराना नहीं है उसमें, आराम से ब्रेक को धीरे से छोड़ना है और एक्सेलरेटर पेडल पे जाना है और थोड़ा एक्सेलरेट करना है, ज़्यादा नहीं। फिर जब ये करते हो तो आँखें तो मिरर में रहेगी, पैर पैर का काम करेगा, आँखें आँखों की आँखों का काम करेगी, आँखें देखेगी पीछे से गाड़ी आ रही है कि नहीं, और हाथ हैंड ब्रेक पे रहेगा। अब आप देखोगे कि पीछे से कोई नहीं आ रहा है, आँखें तो मिरर में ही रखना, देखते रहना मिरर में। फिर आप हैंड ब्रेक को छोड़ने का टाइम आएगा तो आपको फ्रिक्शन पॉइंट से क्लच को थोड़ा, इतना ही थोड़ा ऊपर लाना है और थोड़ा एक्सेलरेट करना है। तो वो करने से क्या होगा, जब हैंड ब्रेक छोड़ोगे तो गाड़ी आगे ही जाएगी, पर ज़्यादा ऊपर मत आ जाना। इतना ऊपर आ गए क्लच से, फ्रिक्शन पॉइंट से ऊपर, पैर को क्लच से ज़्यादा उठा लिया फ्रिक्शन पॉइंट से, तो गाड़ी स्टॉल हो सकती है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये बहुत प्रैक्टिस करनी है तभी आएगा। फिर आप ज़्यादा एक्सेलरेट कीजिए और मिरर में देखते रहिए, अभी भी गाड़ी कोई नहीं आ रही है तो हैंड ब्रेक छोड़िए, इमीडिएटली राइट साइड का ब्लाइंड स्पॉट देखिए और थोड़ा ज़्यादा एक्सेलरेट करके निकल चलिए। तो इस तरह KERB SIDE STOP करना है। राइट ब्लाइंड स्पॉट तभी देखना है जब हैंड ब्रेक छोड़ो, बाद में देखो और फट से निकल चलो। हैंड ब्रेक छोड़ने से पहले आपने देख लिया और फिर हैंड ब्रेक छोड़ते और क्लच को फ्रिक्शन पॉइंट पे हो, लेकिन गाड़ी को बाहर निकलते थोड़ी देर हो गई और फिर आपने तभी ब्लाइंड स्पॉट नहीं देखा अब ब्रेक छोड़ने के बाद, तो आप फेल हो सकते हो। क्योंकि वो कहते हैं कि जब भी आप निकलने वाले हो कर्ब के बाहर तभी ही ब्लाइंड स्पॉट देखना है, जल्दी नहीं देखना। पहले देख लिया तो बाद में देर लगाई आपने हैंड ब्रेक छोड़ते हुए और फ्रिक्शन पॉइंट से थोड़ा ऊपर आने के लिए और एक्स्ट्रा पेडल दबाने में थोड़ी देर लगा दी, तो पीछे ट्रैफिक सिचुएशन चेंज हो सकती है। तो वो कहते हैं वापस देखो बाहर निकलने से पहले, तो that is the right timing to check your right blind spot. पहले देखा होगा तो they will say you did not check it just before you came out. So ये ध्यान रखना है। अच्छा, अब कहाँ कहाँ मिस्टेक होती है। पहले तो हमने मिरर ब्लाइंड स्पॉट मिरर किया, जब अंदर आने लगे तो मैंने बताया इंडिकेटर बंद हो जाता है, और कई लर्नर्स को पता ही नहीं होता कि मेरा इंडिकेटर बंद हो गया, और फिर आगे चलते आते हैं और जब तक पोजीशन करते हैं तब तक इंडिकेटर बंद रहता है, तो वो लोग वहाँ इंडिकेटर में मिस्टेक करेंगे। दूसरा, कई लोग इतने फास्ट होते हैं एक्शन में, जैसे आके यहाँ खड़े रहे, हैंड ब्रेक खींची और उन्होंने इंजन बंद कर दिया, तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने गियर को फर्स्ट में भी नहीं डाला और उन्होंने इंडिकेटर, लेफ़्ट इंडिकेटर बंद नहीं किया। अभी जैसे वो लोग, उन्होंने बाद में गाड़ी चालू करी बाहर आने के लिए, तो उनका इंडिकेटर चालू हो जाएगा, तो और उनको लगेगा मेरा इंडिकेटर मैंने राइट इंडिकेट किया है। और फिर वो जब सब कुछ करेंगे, हैंड ब्रेक छोड़ेंगे, क्लच फ्रिक्शन पॉइंट ये सब कुछ करेंगे और बाहर आएँगे तो लेफ़्ट इंडिकेटर से बाहर आएँगे, राइट इंडिकेटर से नहीं आएँगे, तो वो भी इंडिकेटर मिस्टेक है। और दो से ज़्यादा indicator mistake, you fail the whole test. तो ये ध्यान रखना है। तीसरा, वो लोग जब यहाँ से शुरू करने वाले रहते हैं तो ब्लाइंड स्पॉट पहले देख लेते हैं, गाड़ी चालू करी ऐसे ही ब्लाइंड स्पॉट देख लेते हैं और फिर उनको लगता है मैंने तो ब्लाइंड स्पॉट देख लिया है, बाद में हैंड ब्रेक, अरे गियर को फ्रिक्शन पॉइंट पे लाते हैं, फुट को ब्रेक ब्रेक से उठा के एक्सेलरेटर पेडल पे जाते हैं, हैंड ब्रेक छोड़ते हैं और फिर आगे चलने लगते हैं। उनको लगता है कि मैंने देख लिया, नहीं, लेकिन उसमें थोड़ा समय चला जाता है। तो वो कहते हैं नहीं आपने पहले बार देखा हो हैंड ब्रेक छोड़ने से पहले, तो वापस हैंड ब्रेक छोड़ने के बाद जब बाहर निकल रहे हो तब भी वापस देखो, तो नहीं तो वो ब्लाइंड स्पॉट मिस्टेक है और वो तो इमीडिएट फेल आइटम है। जब भी फुटपाथ से बाहर निकल रहे हो तब भी ही आपको ब्लाइंड स्पॉट देखना है। पहले थोड़ा देख, पहले देख लिया है और थोड़ी देर चली गई, कपल ऑफ सेकंड्स भी चले गए, even fraction of a second, तो भी आपको वापस देखना है जब निकल रहे हो। जब थोड़ी स्लाइड स्पीड, थोड़ी स्पीड ऐसे थोड़ी बाहर निकली गाड़ी, चेक ब्लाइंड स्पॉट करो और फिर निकल चलो और स्पीड को पिकअप कर लो और ग्रेजुअली क्लच को धीरे धीरे छोड़ना है जब तक गाड़ी स्पीड ना पकड़े। थोड़ी टेन फिफ्टीन किलोमीटर पे आए तब उसके बाद गियर को धीरे धीरे ऊपर चेंज करना है। तो इस तरह kerb side stop manual car में किया जाता है। Thank you.